अब ध्यान दो question no.2 ठीक है ये भी graph नहीं है तो graph में plot करनेगा उसके पहले आप उन value find कर लेंगे ठीक है इसमें भी देखो x plus y equal to 5 और x minus y equal to 3 करके question में दिया ठीक है मैं उसको दो पार्ट में ऐसे लिख दिया ठीक है तो पहले पार्ट के लिए मैंने ये box में बनाया ठीक है box question में नहीं दिया रहेगा आप उनको ये box करना पड़ेगा box में क्या का आएगा x आएगा y आएगा x minus 3 तीन box कर लो ज्याद तो देखो put x equal to कौन सा भी ले सकते है ठीक है मैं minus 1 ले रहे है starting में तो put x equal to minus 1 ये question में डालनेगा x plus y equal to 5 तो x का value का है minus 1 y का value आप उनको नहीं मालू में ठीक है तो ये 5 आएगा तो therefore y इदर ही रहेगा 5 इदर रखनेगा ये minus 1 इदर जाएगा तो plus 1 बन जाएगा तो therefore y equal to कितना हो जाएगा 6 तो y का value मिल गया 6 अपने बास देखो आप उनने y minus x equal to minus 1 आप उनने लिया था तो आप उनका answer मिल गया y equal to 6 तो दो value मिलने के बाद पहला x का value लिखनेगा minus 1 फिर y का value 6 ऐसा लिख देनेगा ठीक है तो ध्यान दो ठीक है अब भी second put वापस x के जगा पे आप उनक्या लेंगे minus 1 लिया तो next number क्या रहेगा 0 तो वह इसा कुछ भी ले सकते है तुमनों 3,4,5 लेगीन 0 लेलो ठीक है easy रहेगा तो x का value आप उनक्या लिया तो x का value जिरो लिया तो x का value जिरो लिया जिरो आप उनक्या डाल सकते है ला y equal to 5 therefore y equal to 0 उदर जाएगा तो भी कुछ फरक नहीं होने वाला है तो y equal to answer क्या आएगा 5 तो y का answer 5 मिल गया इदर लिख देनेगा तो अभी ये bracket में x का value 0 जो आप उनक्या था y का value 5 जो आप उनको मिला था तो दोनों इदर लिख देनेगा ठीक है अभी last box का लिए उसको भी fill कर लेंगे तो अभी तुम लोगी बोलो कौन सा भी value ले सकते हैं तो आप उनक्या लेंगे put x equal to x ले लो ठीक है x equal to y भी ले सकते हैं लेकिन हम इसा x लेगा तोड़ा easy रेगा सम करने में तो put x equal to 1 देखो minus 1 लिया 0 लिया अभी 1 लिया ठीक है कौन सा भी number ले सकते हैं तुम plus y equal to 5 x के जगा पर value मालों में 1 तो y y सी आएगा 5 therefore y find करने का ये 5 उई से ही रेगा ये 1 इधर जाएगा तो plus का 1 इधर जाएगा तो minus 1 तो therefore y equal to 5 minus 1 4 तो answer क्या आएगा इधर पर 4 ठीक है तो last में x कमा y का value क्या मिल आप उनको 1 कमा 4 ऐसा मिल गया तो देखो ये question था उसके लिए आप उनने box किया फिर तीनों value आप उनने x को put minus 1 x को put 0 x को put 1 के लेके तीनों y का value find करेके आप उन ये कर दिया अब ये तीन value को आप उनको graph में plot करने का ठीक है वो ये sum solve करने के बाद दोनों value को आप उन graph में plot कर देंगे ठीक है तो अभी ये देखो अभी इसम तो में भी देखो तीन box में ने बनाया कोस्टीन का लिता box में बना दिया x y xy ले लिया box अभी फिल करना पड़ेगा तो आप उन क्या लेंगे pout वापस से put solution लिए लो put x equal to क्या लेंगे minus 1 ठीक है कुन सा भी नंबर ले सकता है फिर भी आप उन minus 1 ले रहा है तो यह जगा देखो x minus y equal to 3 ठीके question लिया अब यह x का वाली क्या minus 1 तो x के जगा पर हमें minus 1 यह minus y equal to 3 therefore यह minus y को इधर ही रखेंगे यह 3 इधर ही रहेगा यह minus 1 इधर जाएगा तो plus 1 में जाएगा तो therefore minus y equal to 3 plus 1 4 हो जाएगा तो मैं तुम लोगो starting सही बता रहा है यह answer minus में नहीं रहेगा तो इसको आपन करेंगे y को plus कर देंगे तो यह minus y सेड चला जाएगा तो यह answer ऐसा आजाएगा तो आपनने x के जगा पर क्या लिया minus 1 y आपनको क्या मिला minus 4 तो यह क्या रहेगा answer minus 1 कमा minus 4 अभी second में देखो second क्या लेंगे अपन put x equal to 0 ठीक है यह question आपस निकालो x minus y equal to 3 x के जगा पर 0 minus y y c रहेगा 3 इदर रहेगा therefore minus y equal to यह 0 इदर जाएगा 3 के पास में कुछ फरक नहीं होने वाला है 3 y c के y c रहेगा therefore यह minus है इसको plus करनेगा ठीक है तो आपने answer क्या आया x आपने 0 आपने लिया था आपने answer आया minus 3 तो आपने लिखने के time पे 0 कमा minus 3 समझे में रहा है न easy है न देख लो अभी next देखो यह box fill करने के लिए put क्या लेंगे x के जगा पे आपने क्या लेंगे इधर पे कुछ भी लेलो क्या लेंगे बोलो 1 लिया था न तो y 1 लेलो put x equal to 1 2 लेलो 3 लेलो लेकिन मेरे यह साब से 1 लेगा तोड़ा easy रेगा अभी यह question आपस लिखो x minus y equal to 3 x के जगा पे 1 y y c आएगा therefore minus y equal to 3 y c आएगा यह 1 इधर जाएगा तो minus 1 therefore minus y equal to 3 minus 1 2 आएगा again देखो answer minus में तो इसको plus में रेखनेगा तो यह answer क्या हो जाएगा minus हो जाएगा तो इधर आप उनने क्या क्या गिया x के जापे 1 y के जगा पे minus 2 तो bracket में क्या आएगा y 1 कमा 1 कमा minus 2 तो देखो अभी तीनों value आप उनको मिल गया इधर भी तीन value आप उनको मिल गया अभी दोनों value को आप उन एक graph में plot करेंगे ठीक है तो तो अभी plot करने के बाद आप उनको मिलेगा point of intersection वो ही अपना answer रहेगा point of intersection का मतलब क्या है यह value plot करके आइसे एक line आएगा और यह value plot करके आइसे एक line जाएगा दोनों value किदर meet हो रहा है वो देखने का x क्या number है y क्या number है तो वो ही अपना point of intersection वो ही अपना answer है ठीक है अभी graph में कैसे करने का आप उन देखेंगे ध्यान दो ठीक है student प्लस 6 किदर आएगा y का इधर तो अपना point किदर आएगा इधर पे ठीक है तो इधर एक dot लाएक के circle करदो इधर पे लिखो minus 1 6 ठीक है second देखो 0 5 मेंने तुमनों बता है इतना x का value 0 आया तो x का value 0 यह 0 x का value और 5 कौन सा है y का तो y 5 बोलेगा तो किदर है 5 y इधर ही आएगा अमेसा x का value 0 आया तो यह line पे आएगा ठीक है तो आएगा 0 कमा 5 अभी तिसरा value देखो x का 1 y का 4 तो x का 1 x का value 1 बोलेगा तो plus 1 और y का 4 बोलेगा तो भी अभी plus ही है तो इधर पे dot आएगा इधर एक circle बना दो तो इधर क्या लिखेंगे 1,4 अभी तीनो dot आप उन लगा दिया तीनो value को आप उनने उदर plot कर दिया तो आप एग line डालना पड़ेगा आप उनको एग line अपना आप उनको एग draw कर दो scale रखके यह तीनो line को joint करके एग line डाल दो यह line डालने के बाद यह question जो है x plus y का value था ना यह तीनो तो x plus y equal to 5 का value यह तीनो है ना तो इधर नहीं तो इधर किधर भी वो लिख दो x plus y equal to 5 यह line का question का value वो अपन प्लोट कर दिया अभी यह तीन number को value को उदर plot करना पड़ेगा अभी पहला देखो x का minus 1 y का minus 4 x का minus 1 y का minus 4 x बोलेगा थी यह line है x का minus 1 x का minus 1 इदर है y का minus 4 y का minus 4 बोलेगा थी निछे तो इसके सामने इदर एक dot लगा दो तो इदर एक circle करदो bracket में लिको minus 1 x का और y का minus 4 ओलिग देनेगा second x का 0 0 आगे तो point भी line में आएगा 0x का y का minus 3 x का 0 y का minus 3 तो 0 आया तो अपनको point इधर ही लागाना पड़ेगा तो इधर एक circle करदो इधर निच्चे लिगदो 0 minus 3 0x के लिए y के लिए निच्चे y axis है न ये तो minus 3 मिला तो इधर पर आपन dot लागके circle करते है अभी तिसरा value देखो x का 1 y का minus 2 तो x का 1 बोलेगा तो ये x का plus 1 ये वाला और ये minus 2 बोलेगा तो निच्चे तो इधर पर इसके सामने x का और इधर इधर पर आएगा इधर एक dot लागा देंगे इधर एक circle कर देंगे ठीक है तो इसका answer आपने क्या लिखेंगे 1 x के लिए और minus 2 y के लिए तो तीन dot मेंने लगा दिया ये तीन value का तीन dot मेंने लगा दिया x का y का देखके x का y का देखके ठीक है अभी इसको भी मेरे को करना पड़ेगा joint तो ये भी में joint कर देता है ठीक है ध्यान दो scaled रखे तुम लोग joint कर दो ये joint करने के बाद तुम लोग के दोनो line joint हो रहा है न तो ये line के लिए भी कोशीन का नाम लिख दो x minus y equal to 3 करके अभी ये line जिदर पे joint हो रहा है वो देखने का क्या है वो line पे joint करने के बाद पहले x axis में क्या है 4 है y axis में क्या है 1 है देखो ये x axis है निचे का तो ये line इधर ही joint हो रहा है ना line joint होने के बाद पहले इधर नहीं देखने का ये y axis second में आएगा पहले x axis में किसके सामने joint हो रहा है 4 फिर y-axis में किसके सामने जॉइंट हो रहा है 1 तो अपना एंसर आएगा 4 x के लिए और 1 y के लिए ठीक ध्यान दो एंसर आपन को मिला, therefore the point of intersection x plus y equal to 5 question लिख लिख दिया, and x minus y equal to 3, ये दोनों है ना, ये कोस्टीन है, ये दोनों कोस्टीन में लिख दिया, तो इसका answer क्या है, the point of intersection of x plus y equal to 5 and x minus y equal to 3 is यह answer, जो joint हुआ न बीच वाला 4,1 तो यह अपना answer है, ठीक है text book की last page में चेक कर लो, यह answer रहेगा